सरकार ने प्याज एक्सपोर्ट पर लगा बैन हटाया। जहां एक तरफ बाजारों में ये खबर आई, तब प्याज की कीमतों में तेजी देखने को मिली, लेकिन तुरंत इसके बाद फिर खबर आई कि सरकार ने प्याज एक्सपोर्ट पर लगा बैन नहीं हटाया है, तब फिर प्याज की तेजी गायब हो गई। दरअसल आपको बता दें कि सरकार ने प्याज एक्सपोर्ट पर लगा बैन हटाया तो है, लेकिन सिर्फ चार देशों के लिए। दरअसल खबर ये थी कि व्यापारी अब चार देशों में कर सकेंगे चौपन हजार सात सौ साठ टन प्याज का निर्यात। वहीं इसकी अधिक जानकारी देते हुए उपभोक्ता मामलों के सचिव रोहित कुमार ने बताया है कि यह फैसला विदेश मंत्रालय की रिकमेंडेशन के बाद ही लिया गया है। आपको बता दें कि इससे पहले यानी मंगलवार को केंद्र सरकार द्वारा प्याज को एक्सपोर्ट करने पर लगी रोक को निरस्त करने की बात से इनकार किया गया था। दरअसल इसमें सरकार का कहना था कि प्याज की कीमतों को कंट्रोल में रखने के लिए इसके निर्यात पर पहले से घोषित समय सीमा 31 मार्च 2024 तक जारी रहेगी। वहीं आपको बता दें कि अब खबर ये निकल कर आ रही है कि प्याज के एक्सपोर्ट पर अभी भी यानी 31 मार्च के बाद भी सरकार द्वारा रोक लगाई जा सकती है। आपको बता दें कि अगले महीने में देश में लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होना है। ऐसे में अगर मई महीने में मतदान होते हैं तो सरकार महंगे प्याज का जोखिम नहीं उठाएगी। हालांकि इस दौरान रबी सीजन में प्याज का प्रोडक्शन कम हो सकता है। खासतौर पर महाराष्ट्र जैसे राज्यों में इसके प्रोडक्शन पर बड़ा असर देखने को मिल सकता है। Bureau report, market times TV.